नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे हथेली में भाग योग के विषय में। बहुत सारे जातक के हथेली में भाग योग होता है। ये योग जिनके हथेली में होता है इनको धन संपदा से परिपूर्ण रहते हैं, जीवन में किसी चीज़ों की कमी नहीं होती, साथ में समाज में पद प्रतिष्ठा मान सम्मान भी प्राप्त होते हैं। ये कई प्रकार के होते हैं, उनमें से चार पांच की आज इस अंक में बात करेंगे। सर्वप्रथम आप देख लें कि भाग्य रेखा को सभी लोग जान रहे हैं, भाग्य रेखा कहाँ होती है। अगर ये आपकी भाग्य रेखा कुछ इस प्रकार से, ये कहाँ से निकल रही है ये दूसरी बात है कि ये हो सकता है आपका शुक्र से निकले, चंद्र से निकले, मणिबंध से निकले, कई जगह से निकले। अगर इसके एक ब्रांच हम बात कर रहे हैं, यहाँ ऊपर वाली बात को देखिए, जब ये शनि पर्वत पे जब ये पहुँच जाता है और इसकी एक ब्रांच अगर पतली सी भी रेखा है आपको इस प्रकार से लगे कि ये निकल के गुरु पे जा रहा है, ये देख लीजिए, चाहे ऐसे जाए या सीधा जाए, जिस प्रकार से जाए, एक ब्रांच इसमें से निकल कर अगर गुरु पे चली जाती है तो ये एक प्रकार का भाग्य योग है। शास्त्र में इसके विषय में विशेष रूप से बतलाया गया है कि ये एक भाग्य योग। अब जिनके हथेली में ये भाग योग होता है, अब इनको क्या हो रहा है कि धन के साथ साथ इनको गुरु का भी सहयोग मिल रहा है। गुरु क्या कहता है? गुरु राजनीतिक सफलता, समाज में मार्गदर्शन को दिखलाता है, अध्यात्म के प्रति रुचि, धर्म का ज्ञान, रहस्यमय विद्या का ज्ञान, समाज में प्रतिष्ठा, बृहस्पति सब कुछ देता है। और धन, चूंकि भाग्य रेखा है तो धन तो इन्हें प्राप्त हो ही रहा है। शनि पे पहुंचना ये कर्म का क्षेत्र है, कार्य का क्षेत्र है, ये धन। और जब यहाँ धन और गुरु दोनों का एक दूसरे से सहयोग बन गया, मतलब धन तो इनके पास रहेगा ही, साथ में इनके मान पर प्रतिष्ठा भी इन्हें बहुत अधिक प्राप्त होगी। समाज को मार्गदर्शन करने का मौका मिल सकता है, राजनीतिक सफलता मिल सकता है, बहुत तरह की बातें हो सकती है। या फिर कहीं अच्छे स्तर पे अच्छे गुरु मठ के मठ के ये बड़े मठाधीश हो सकते हैं, बड़े यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय में लेक्चरर प्रोफेसर हो सकते हैं। इस प्रकार की चीज़ें देखी गई है, क्योंकि ये दोनों का कॉम्बिनेशन बन गया। अब इसमें दूसरी प्रकार की क्या होती है, मान लिया जाइए आपकी, अब इसमें ब्रांच नहीं है, एक रेखा भाग्य रेखा आपकी जा तो रही थी ये, लेकिन ये शनि पे जाके मुड़ के अब गुरु पे पहुंच गई, तो इसके भी सेम प्रभाव बताए गए हैं कि ये भी भाग्य योग है। अगर ये, चूंकि ये शनि पर्वत पर होके जा रही है तो ये धन का क्षेत्र को लेते हुए, धन को लेते हुए ये जा रही है अब अध्यात्म की ओर, विचार की ओर, पद प्रतिष्ठा की ओर, लोगों को मार्गदर्शन की ओर, मतलब लोगों के सहयोग भी करेंगे, धन भी बहुत रहेगा, दोनों चीज़ों समाज में प्रतिष्ठा भी बहुत प्राप्त होगी, धन की भी प्राप्ति होगी। तो ये एक अपने आप में भाग्य योग होता है। आइए अब नेक्स्ट चिन्ह के विषय में हम बात करते हैं।
सूर्य रेखा जितनी भी लंबी हो या छोटी हो, मान लिया जाए कुछ लोगों के तो ये इतना ही रहता है, लेकिन मान लिया जाए आपकी सूर्य रेखा लंबी है या छोटी भी हो, उससे कोई अंतर नहीं पड़ता। ध्यान देना है कि सूर्य रेखा के ठीक नीचे, इस साइड में नहीं, बगल इधर इधर उधर नहीं, आपको सूर्य रेखा के ठीक नीचे अगर इस प्रकार से त्रिकोण बनता हो, आड़ी तिरछी रेखाओं से त्रिकोण बनता है, त्रिभुज का निर्माण, त्रिभुज की बात कर रहा हूँ, ट्रायंगल, और ऐसा लगे कि ट्रायंगल सूर्य रेखा के ठीक नीचे और यहाँ से या इससे आसपास से सूर्य रेखा निकल के सूर्य क्षेत्र पर जा रही हो, तो यह भी शास्त्र के अनुसार भाग योग है। ऐसे जातक को समाज में उच्च पद की प्राप्ति होती है। जो सूर्य जो है ये दिखलाता है राज्य द्वारा लाभ, समाज में अच्छे मान सम्मान, शासन प्रशासन को दिखलाता है। इन क्षेत्रों में विशेष सफलता इनको मिल सकती है। अगर ये व्यवसाय के क्षेत्र में हो या जो भी कार्य करें, जहाँ भी जिस प्रकार का भी कार्य करें, तो इनको वहाँ पर उच्च पद, उच्च स्थिति, मतलब निचले स्तर का कोई कार्य ये नहीं करेंगे। जब भी करेंगे बड़े स्तर में कार्य करेंगे। अगर ये कृषक ही होंगे तो बहुत बड़े किसान होंगे, सैकड़ों एकड़ की जोत हो सकती है। इस प्रकार की चीज़ें देखने को यहाँ प्राप्त होती है। धन संपदा सब चीज़ से परिपूर्ण, मान प्रतिष्ठा से परिपूर्णता को दिखलाता है। अब एक नेक्स्ट चिन्ह इसी में बनता है। हथेली में भाग योग कई प्रकार के होते हैं। शास्त्र में इसका विशेष करीब करीब पंद्रह प्रकार के भाग योगों की विषय में बताया गया है। तो आपके सूर्य पर एक नक्षत्र का चिन्ह, ये देख लीजिए, नक्षत्र का चिन्ह ये क्रॉस है, ध्यान दें ये क्रॉस का चिन्ह, इसे नक्षत्र नहीं। जब तक इसमें पांच चिन्ह ना हो जाए, पांच हो जाए, छः हो जाए, तो ये नक्षत्र का चिन्ह, जैसा कि हम ये देख रहे हैं, ये नक्षत्र का चिन्ह है। तो नक्षत्र का चिन्ह अपने आप में सूर्य में एक बहुत शुभ स्थिति होती है, लेकिन साथ में एक भाग्य रेखा का होना, इसे भी शास्त्र में भाग्य योग की संज्ञा दी गई है। यह भी एक भाग्य योग है। इसमें धन के साथ साथ सूर्य, शासन प्रशासन, राज्य द्वारा लाभ, पद प्रतिष्ठा, राजनीतिक सफलता सब कुछ देखने को प्राप्त होता है। सिर्फ ये स्टार का चिन्ह या नक्षत्र का चिन्ह अपने आप में ऐसा होता है कि जातक को धन अत्यधिक मात्रा में देता है। धन, धन के मात्रा में स्वतंत्र होते हैं, ये देख लीजिए। लेकिन आपकी भाग्य रेखा की स्थिति शुभ होनी चाहिए। अगर शुभ है तो भाग्य का सहयोग और इसका सहयोग दोनों एक दूसरे को कॉम्बिनेशन बन जाते हैं। ऐसे जातक के पास धन बहुत अधिक रहेगा। अगर ये किसी भी कारण से जहाँ भी कार्य करे, ऐसे तो समाज में इनको उच्च पद मिलना तय है, जो भी कार्य करे धन का लाभ बहुत होगा। जीवन में अपार धन सौगात मिलता है, ऐसा शास्त्र कहता है। शारीरिक और मानसिक रूप से अच्छा स्वास्थ्य को भी प्रदान करता है। ये मानसिक रूप से बहुत सबल और सक्षम होते हैं, किसी भी कार्य को करने में नहीं घबराते हैं, चाहे जैसा भी कार्य हो ये कहेंगे मैं कर लूँगा, और ये उसमें सफल होते हैं। ये स्टार का चिन्ह इतना गुणवान है। अब ये स्टार के साथ साथ एक अच्छा साफ सुथरा और भाग्य रेखा होना अपने आप में बहुत चीज़ होती है। तो कई प्रकार के, जिसमें से हमने कुछ प्रकार के विषय में आपको बताया। तो इसमें ध्यान देने की बात है कि जो भी रेखाएं हैं, रेखाएं अगर साफ सुथरी, ध्यान दें, साफ सुथरी और स्पष्ट हो तो ये पूर्णतः शुभ फल देती है।
अगर इसमें किसी प्रकार का दाग है, लहरदार है, कटिंग है, कोई रेखा काट रही है, तो इसके शुभ फल में फिर कमी आ जाती है। और हाथों की बनावट, उंगलियों की बनावट पर भी बहुत कुछ निर्भर करता है। तो अंतिम निर्णय पर पहुंचने से पहले इन सब चीज़ों को विशेष ध्यान देना चाहिए। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद।